नमस्कार साथियों, Bandana Academy में एक बार आपका फिर से स्वागत है। मैं वंदना मुदगल। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ऐसी VIDEO जो आपका CTET पास कराने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगी और आपका CTET है वो बहुत ही आसानी से पास हो जाएगा। यानी बात करते हैं हम तुक्का लगाने की, ठीक है। यानी CTET में हम तुक्का कैसे लगाएं इस पर हम चर्चा करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। और ये तुक्के सबसे पहले हम बात करते हैं कि तुक्के आपको कब लगाने हैं। ऐसा नहीं है कि आप मतलब सिर्फ तुक्के ही लगाएं, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। एग्जाम टाइम आपको मतलब अभी से ऐसा फील हो रहा होगा कि आपको कुछ भी नहीं आता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपने जो कुछ भी पढ़ा है वो हमारे माइंड में फिट हो जाता है और जैसे ही पेपर हमारे सामने आता है तो अपने आप से हमें याद आ जाता है। जैसे कि हम किसी मोबाइल में अपना डाटा फीड करके रखते हैं, ठीक है, सिम कार्ड डाल के रखते हैं और फिर जैसे ही हम उसे ओपन करते हैं तो वो हमारे सामने आ जाता है। ठीक उसी तरीके से अभी आपको लगता है कि आपने पढ़ा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पढ़ाई तो आपने की है, लेकिन एग्ज़ाम टाइम थोड़ा हमको ऐसा लग फील होता है कि हमें कुछ भी नहीं आता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो धैर्य रखें। एग्ज़ाम टाइम सबसे मेन पॉइंट है। पहले मैं आपको कुछ पॉइंट बता देती हूँ, उसके बाद मैं बताऊँगी कि तुक्के भी आपको कैसे लगाने हैं। और तुक्के भी मैं आपको तीन तरह से बताऊँगी। उन तीनों में से जो भी आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप लगा सकते हो। तीनों ही आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट होंगे। तो सबसे पहले आप एग्ज़ाम हॉल में आप धैर्य रखें, ठीक है। पेपर को पूर्ण धैर्य के साथ पढ़ें और बिल्कुल भी आपको नर्वस नहीं होना है, घबराना नहीं है, धैर्य अपना बिल्कुल भी नहीं खोना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और पूर्ण पेडागोजी के साथ ये CTET का पेपर है, उसमें आपका मतलब ये पेडागोजी पर आधारित होता है और पेडागोजी पर मैंने आपको क्लास दे दी है। तो अगर आपने हमारी VIDEO देखी है और मैंने जो आपको टैग वर्ड्स पर VIDEO दी है, अगर आपको सारे टैग वर्ड्स आते हैं तो आपको CTET का एग्ज़ाम क्लियर करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले आपको धैर्य रखना है, जो भी आपने पढ़ा है तो एकदम से लंबी लंबी सांस लेनी है, पेपर देख के नर्वस नहीं होना है। ओ एम आर को, ठीक है, जो आपकी ओ एम आर शीट है इसको आपको बिल्कुल करेक्ट भरना है। कुछ चीज़ें हैं जो आपको पेपर से पहले भरनी होती हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपको पेपर मिलता है और पेपर में से भी आपको ओ एम आर भरनी है। ओ एम आर कैसे भरनी है इस पर भी VIDEO मैंने दे दी है, तो उसे भी आप देख सकते हैं। ओ एम आर भरना आपको अच्छे से आना चाहिए। इसमें आप बिल्कुल मतलब इसे भी आप धैर्य के साथ भरें, इसमें भी बिल्कुल गलती ना करें, क्योंकि ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम है और इसमें आप कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आप चेंजिंग नहीं कर सकते हैं।
तीसरा है आपका भाषा का। तो भाषा में आपने जो भी फर्स्ट भाषा ली है उसको आपको 91 से सॉल्व करना है और जो भी आपकी भाषा सेकंड है उसको आपको एक से इक्कीस से सॉल्व करना है, ठीक है। अगर भाषा आपकी संस्कृत है, ठीक है, ये आपकी हिंदी इंग्लिश की बात कर देते हैं, और भाषा अगर आपकी संस्कृत है तो संस्कृत भी आपको 121 से ही सॉल्व करनी है। और ये आपको संस्कृत भाषा के लिए अलग से प्रश्न पत्र मिलेगा, तो उस प्रश्न पत्र में भी आपको जो 91 से प्रश्न होंगे, ठीक है, तो उनको आपको क्रॉस कर देना है, छोड़ देना है, आपको 21 से प्रश्नों को सॉल्व करना है यहाँ से, यानी पहले के जो 30 प्रश्न हैं उन्हें आपको छोड़ देना है और 121 से आपको, क्योंकि आपने भाषा संस्कृत को सेकंड भाषा के रूप में चुना है। और इसी तरीके से आपकी जो हिंदी इंग्लिश है, यानी आपकी प्रत्येक भाषा के दो सेक्शन आपको मिलते हैं, भाषा फर्स्ट हिंदी और भाषा सेकंड हिंदी, भाषा फर्स्ट इंग्लिश, भाषा सेकंड इंग्लिश, भाषा फर्स्ट संस्कृत, भाषा सेकंड संस्कृत, इस तरीके से। तो अगर आपने हिंदी में भाषा फर्स्ट को हिंदी चुना है तो आपको भाषा फर्स्ट वाले को ही ऑप्शन को करना है, सेकंड चुना है तो सेकंड को भी आ, करना है। इस तरीके से ये आपको अवश्य ध्यान में रखना है। अगर क्योंकि यहाँ आपसे गलती होती है तो सीधे सीधे आपके तीस नंबर कम हो जाते हैं, ठीक है। तो ये तीस नंबर आपको कम नहीं करने हैं, क्योंकि ये तीस नंबर अगर आपके कम होते हैं तो फिर पेपर पास होने में आपको दिक्कत होगी। और पेपर पास भी अगर आप हो जाते हो तो अगर आपको सेकंड भाषा के नंबर नहीं मिलते हैं तब भी आप फेल ही माने जाओगे। तो इसलिए आपको ये गलती भी बिल्कुल नहीं करनी है। अब बात करते हैं कि तुक्का लगाने की। तो तुक्का आपको बिल्कुल आ, मतलब बिना पढ़े हुए नहीं लगाना है। सबसे पहले आपको प्रश्न पढ़ने हैं। पहली बात करते हैं कि सबसे पहले आपको प्रश्न पढ़ने हैं। प्रश्न पढ़ने के बाद आपको जितना भी पेपर आता है उसे आपको धैर्य के साथ करना है और आपको टाइमिंग की सबसे ज़्यादा विशेष ध्यान रखना है। सबसे पहले आप सीडीपी कर लीजिए, ठीक है। और सीडीपी के बाद मैं ये कहूँगी कि आपको भाषा के सेक्शन पर चले जाना है, ठीक है। तो आपको अपनी भाषा कर लेनी है, क्योंकि भाषा में थोड़ा ज़्यादा टाइम हमारा लग जाता है। भाषा में मतलब हमारे गद्यांश और जो पद्यांश आते हैं, काव्यांश, उनमें हमारा टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो और मैंने आपको ये सारी चीज़ें छांटना भी सिखाई है, तो आपको भाषा का सेक्शन करना है सीडीपी के बाद। और आपको जो भी प्रश्न नहीं आते हैं तो उन प्रश्नों पर आप गोला कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे आपका नंबर एक है तो इसे नहीं आता, इस पर आप गोला कर दीजिए। इससे आपको ये पता चलेगा कि आपका ये प्रश्न अभी आपका सॉल्व नहीं हुआ है। भाषा के बाद आप EVS को ले सकते हो, ठीक है। और सेकंड भाषा में आप SST को ले सकते हो, आप SST कर सकते हो। तो SST के इस तरीके से और सबसे बाद में आपको आ, मैं ये कहूँगी पेपर फर्स्ट में आप मैथ को लास्ट में सॉल्व करिएगा, क्योंकि मैथ थोड़ा हार्ड भी हो जाता है। और जिन बच्चों का मैथ अच्छा है वो सबसे पहले मैथ भी कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से इन्हें आ, मतलब चूज़ कर सकते हो, अपने हिसाब से इन्हें कर सकते हो, इसमें कोई भी पाबंदी नहीं है। अब बात करते हैं कि जो भी आपका सबसे बड़ा वाला ऑप्शन है, ठीक है, ऐसा होता है कि सबसे बड़ा वाला ऑप्शन होता है, लेकिन इसके साथ साथ इसमें आपका पॉजिटिव, ठीक है, आपका पॉजिटिव टैग वर्ड्स अवश्य होना चाहिए, ये पॉजिटिव होना चाहिए तभी ये आपका बड़ा होगा। अगर आपको प्रश्न नहीं आ रहा है, ठीक है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना है, तो आप सबसे बड़े वाले ऑप्शन के साथ चले जाइए और उसमें पॉजिटिव टैग वर्ड्स ढूंढिए। अगर वो उसमें आपके पॉजिटिव टैग वर्ड्स है, अगर आपसे पॉजिटिव ही पूछा गया है, कभी-कभी क्या होता है कि आपसे नेगेटिव भी पूछ लिया जाता है, जैसे नहीं पूछ लिया जाता है, तब आप उस पॉजिटिव के साथ नहीं जाना है, ठीक है। तो आपका पॉजिटिव भी होना चाहिए और सबसे बड़ा भी होना चाहिए। जहाँ भी आपको ऑल वाला सभी वाला मिल जाए, ठीक है, ऑल वाला मिल जाए या फिर बोथ वाला मिल जाए, ठीक है, ये भी ऑप्शन आपके CTET में ज़्यादातर सही होते हैं, तो इनके साथ भी आपको ये वाले भी चले जाना है, इनके साथ भी। और आपको पॉजिटिव और नेगेटिव ये टैग वर्ड्स आपको अवश्य देखने हैं। तो इसके साथ साथ फिर एक बात मैं आपको ये भी बता दूं कि आपको कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं है। क्यों नहीं छोड़ना है? क्योंकि आपका इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो फिर आपको सारे प्रश्नों को सॉल्व करके आना है। अगर आप छोड़ के आते हो तो फिर आपके लिए थोड़ा परेशानी हो सकती है। अब बात करते हैं मेन पॉइंट तुक्का लगाने की, ठीक है। तो तुक्का हम कैसे लगाएं? तो तुक्का लगाने के लिए आपको आ, मैंने ये स्वयं भी करके देखा है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आपके पास जब बिल्कुल भी टाइम नहीं बचे तब ये चीज़ आपको फॉलो करनी है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप शुरू से ही ये चीज़ फॉलो करें। तो जैसे हमारे पास ऑप्शन होते हैं ए, बी, सी, डी, तो CTET के आप प्रीवियस ईयर्स के प्रश्न पत्रों को भी देख सकते हो, ठीक है। उनमें इसमें क्या होता है कि इस तरीके से शुक्ल होता है कि आपके ए वाले जैसे 35 प्रश्न सही है, ठीक है, तो ये आपके 30 सही होंगे, फिर ये भी आपके 35 हो सकते हैं, ये आपके 30 हो सकते हैं, या फिर ये आपके 40 हो, ये 35 हो और ये 35 ही 35 हो, इस तरीके से ये होते हैं, ठीक है। या फिर कोई आपके 30 तक तो होते ही होते हैं, यानी प्रत्येक ऑप्शन आपके 30 सही होते हैं। तो जब आपने पूरा पेपर सॉल्व कर लिया है तो आपको लास्ट टाइम, अब ये मत कहना कि हमारे पास गिनने का टाइम नहीं बचेगा, ये मात्र आपके पास पाँच मिनट की मतलब मात्र पाँच मिनट का समय में ये सारी चीज़ हो जाएगी। आपने अपने ओ एम आर में कितने प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है, ठीक है, तो ये चीज़ आपको थोड़ा देखनी है। तो इसका मैं आपको बुक दिखाई दे रही हूँ, ये देखो आप इसमें इस तरीके से आपका ऑफलाइन पेपर हो रहा है, तो ओ एम आर मिलेगी और ओ एम आर आपको कैसे भरनी है ये आप मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, जैसे यहाँ आपका ये रोल नंबर आपको जैसे भरना है, ये तो प्रश्न पुस्तक का नंबर है, ये आपका अनुक्रमांक है। तो जैसे हमारा छः जीरो तीन दो एक पाँच नौ, ठीक है, और चार, इस तरीके से हमारा दिया होगा। तो हमारा ये सिक्स है, तो ये सिक्स वाली लाइन में ही आपको ये ये यहाँ करना है, ये हमारा जीरो है। इस तरीके से ये मैंने आपको भरना सिखा दिया है। इस पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करूँगी, वो उसके लिए आप हमारी ओ एम आर वाली वीडियो देख सकते हो। तो फिर आपको क्या करना है कि इस तरीके से आपको ऑप्शन दिए होते हैं, ठीक है, ए बी सी डी। अगर आपने ये ए वाले कितने सॉल्व किए हैं, जैसे ए हमारा यहाँ आपने कर दिया है, ठीक है, इसमें आपने कितने ए वाले भर दिए हैं, जैसे ये हमने बी भर दिया है, ये हमने सी भर दिया है, ठीक है, यहाँ हमने फिर से ए भर दिया है और ये भी हमारा ए है, इस तरीके से। तो जब आपके पास लास्ट मात्र पाँच मिनट का समय होता है तब आपको ये सारे गिन लेने हैं कि आपने ए वाले कितने किए हैं, जैसे one two three four five six, और बी वाले आपके कितने हैं, वन टू थ्री फोर, इस तरीके से इसमें आपको इनको गिन के और काउंट करके अपने पेपर पर लिख लेना है, ठीक है। ओ एम आर पर आपको कुछ भी नहीं लिखना है। तो अगर आपके ए वाले ऑप्शन, ठीक है, तीस सही है और बी वाले आपके अट्ठाईस हो गए हैं और सी वाले भी आपके लगभग पच्चीस आपने क्रॉस कर लिए हैं, और लेकिन डी वाले अभी आपने ये दस या फिर बारह या सात इस तरीके से अगर आपने किए हैं तो फिर आपको डी वाले के साथ चले जाना है और आपको सारे अपने डी डी वाले ऑप्शनों को गोला कर देना है, ठीक है। ये ऐसे करके आपको सारे डी वाले ऑप्शनों को सही कर देना है, क्योंकि CTET के एग्जाम में ज़्यादातर आपके ये चारों ऑप्शनों को ये शुक्र होता है। आप प्रश्न पत्र को देख सकते हो, अभी आपके पास टाइम है। ये मेरा स्वयं का अनुभव है कि बहुत सारे प्रश्न पत्रों को मैंने उठा के देखा है, ये स्वयं अनुभव किया है कि इस तरीके से होता है। अगर आप अगर मान के चलिए कि आपके डी वाला अपने चालीस क्वेश्चन हो गए या तीस हो गए, यानी आपका जो भी ट्वेंटी फाइव क्रॉस कर जाए उस ऑप्शन को आपको नहीं लेना है। जो भी आपका ट्वेंटी फाइव से कम वाला ऑप्शन है, ठीक है, तो उस ऑप्शन को, यानी जो ए बी सी डी, ठीक है, मैं ये भी नहीं कहूँगी कि ट्वेंटी फाइव से कम हो, मैं ये कहूँगी कि आपका ए बी सी डी इन तीनों में से आपको तीनों को काउंट करना है, गिनना है, और जो भी ऑप्शन आपका कम है, ठीक है, जिस भी ऑप्शन के आपने सबसे कम मतलब गोले भरे हैं उसी गोले को आपको भर देना है। तो हो सकता है कि इसमें आपके जैसे आपका ये तीस वाला अगर CTET में ये होगा आपका तीस वाला, तो इसमें आपने सात क्वेश्चन कर भी दिए हैं, तो बाकी के आपके ये इसमें क्वेश्चन सही हो सकते हैं।
तो थोड़ा ये मेरा स्वयं के अनुभव है, लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको सिर्फ इसी के साथ जाना है। जब आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं हो, ठीक है, मात्र आपके पास पाँच मिनट का समय हो, दो मिनट का समय हो, तब आपको ये वाली ट्रिक अपनानी है, तुक्का लगाना है। वरना आपको प्रश्न पढ़ना है, प्रश्न पढ़ने के साथ आपको पॉजिटिव और निगेटिव पॉइंट ढूंढने हैं और उस तरीके से ही आपको प्रश्न को अपने धैर्य के साथ करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर अवश्य कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लें। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल पर आपको इसी तरीके से डेली वीडियो मिलती रहेंगी।